तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो अगर बेसिकली इसमें देखोगे तो यह पूछा जा रहा है कि पावर जो होता है तो सो बीष मेंन स्ट ही तो यह से हमएं बता चल गया है तो हमें जरूरत क्या पड़ा इस equation first में रखने की velocity तो जब force दिया हुआ तो velocity वहाँ से निकाल सकते हो और फिर दोनों को रखके multiply करेंगे question is over तो अगर यहाँ से तुम देखोगे तो चलो यहाँ से force is equal to m में निकाल सकते हो that k s की power minus 1 by 3 यहाँ से आ गया और यहाँ से जो acceleration a आ जाएगा k upon m sub constant और s की power minus 1 by 3 अब displacement है तो याद करो acceleration का formula displacement के time में acceleration is equal to b dv over ds dv over ds यह बहुत important formula acceleration का I hope कि आपको यह याद होगा तो यहाँ से b और यहाँ से dv over ds की value में रख देता हूँ यहाँ से तो यहाँ से आ जाएगा k upon m that is s की power minus 1 by 3 तो यहाँ से जो velocity मुझे देखेगी मैं उसको calculate कर लूँगा तो यहाँ से velocity b is equal to k upon b इधर रने दो k upon m इधर रने दो s की power minus 1 by 3 और ds इधर रने दो displacement अब दोनों साइड integrate करोगे यहाँ से तो integrate करोगे तो यह तो integration से बाहर आ जाएगा और यह integrate होके बनेगा कितना बनेगा velocity का integration इधर देखो तो अगर velocity integrate होके यहाँ से बनेगा b square upon 2 इधर बनेगा k upon m और s की power minus 1 by 3 का integration तो s की power minus 1 by 3 का integration minus 1 by 3 यहाँ से plus 1 और minus 1 by 3 यहाँ से plus 1 तो यहाँ से b square upon 2 इधर बच गया और यहाँ से k upon m इधर आ गया और यह 3 ऊपर चला गया और यह 3 by 2 इधर बच गया और s की power यहाँ 2 by 3 बच गया तो कुल मिला कि जो velocity है अगर root लोग यहां से तो k upon m और यहां से 2 ने 2 को काड़ दिया और यहां से 3s की power 2 by 3 यह सब कुछ under root आ जाएगा that is velocity तो और अच्छे से लिखोगे तो k upon m 1 by 2 और यहां से 3 की power 1 by 2 और यहां से s की power 2 by 3 था और इसका 1 by 2 करोगे तो यह 2 2 खतम हो जाएगा तो finally जो velocity बचेगा ओ k upon m यहां से 3 k upon m अंडर उट ले लो ना यहां से और displacement की power यहां 3 बचा तो यह वाली जो है this is the velocity तो अब यहां से तुम देखोगे यह कितना velocity आ गया यह वाली चीज तो यह जो velocity आया यहां पर अब तुम्हें याद करो velocity आ गया और force तुम्हें पता था दोनों को multiply कर लो तो power यहां से दिखेगा पावर की जो वेलु होती है force और multiply की velocity फोर्स तुम पहले से ही निकाल लेते देखो ऊपर ks की power minus 1 by 3 और यहां से 3 velocity 3 k upon m सब कुछ अंडर रूट और यहां से displacement की power 3 तो यहां से तुम देखोगे यहां से 3 k upon m और यहां से k square m यह सब अंडर रूट ले लो इसके को अंदर ले गया और s की power minus 1 by 3 और यहां से plus 3 ठीक ना तो यह दोनों power जुड़ गये तो कुल मिला के अगर तुम देखोगे तो यहां से तुम देखोगे power is equal to यहां से अगर तुम देखोगे यहां displacement की power 1 यहां से power 3 यहां से 2 ने कुड़ तो यहां 1 by 3 बच्चे का power एक मिनट यह जो है power 1 by 3 बच्चों यहां से तुम ने 2 को काटा तो power 1 by 3 तो यह 1 by 3 है तो यह यहां से जो यह बनेगा वो displacement की power minus 1 by 3 और plus 1 by 3 तो यह कटकोट के 0 आ गया तो power is equal to 3k की power 3 upon m under root और यहां displacement की power 0 मतलब 1 तो power is proportional to s की power 0 तो आई हो कि आपको समझ में आ गया होगा अच्छा question था मतलब अपना d option सही है thanks for watching this video बबाब टेक केर हुआ है